Hello student, welcome back. Student, आज हम आपको बायोलॉजी के बारे में बताएंगे। class-11th स्टैंडर्ड के chapter नंबर हम 2 के बारे में पढ़ेंगे। और इसके पहले स्टूडेंट हमने आपको इसमें क्लास में बहुत सारे ऐसे लेक्चर जिसको प्रोवाइड किए हैं, तो इसके थ्रू आज हम आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे। मीन्स क्लास ट्वेल्थ जो स्टैंडर्ड है, मीन्स जो chapter नंबर 2 है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है, तो इसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। तो स्टूडेंट आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखें ताकि आपको बातें सारी क्लियर हो जाएं। तो स्टूडेंट सबसे पहले इस लेसन की शुरुआत करने से पहले हम ये देखेंगे कि बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन होती क्या है। बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, देखिए स्टूडेंट यहाँ पर एक टर्म लगा है क्लासिफिकेशन। क्या लगा है? क्लासिफिकेशन लगा है। अगर हम देखें व्हाट इज क्लासिफिकेशन क्या होती है, मीन्स वर्गीकरण किसे कहते हैं। तो जैसे सिंपली अगर हम देखें कि ऐसे कोई क्लास है, कोई मतलब ग्रुप है, जैसे कि नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, इसमें क्या होता है कि नाइन्थ के जो स्टूडेंट होते हैं, जो टेंथ के स्टूडेंट होते हैं और जो इलेवेंथ के स्टूडेंट होते हैं और जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट होते हैं, उनके क्या होते हैं, कुछ ऐसे बेसिक होते हैं जिसको हम देख करके ये पता लगा करके ये डिनोट करते हैं कि ये नाइन्थ के स्टूडेंट हैं तो इनको नाइन्थ के ग्रुप में डाला जाए, अगर ये टेंथ के ग्रुप के हैं तो इनको टेंथ में, इलेवेंथ के हैं तो इलेवेंथ के। इस तरीके से जो भी क्लास होती है उनको अलग-अलग ग्रुप में हम डिवाइड करते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट क्या होता है, यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन होता है, क्लासिफिकेशन भी सेम टाइप से होता है। जैसे कि अगर हम देखें कि कोई ऑर्गेनिज्म होता है, जितने भी जीवधारी होते हैं, ठीक है, उनके करेक्टरिस्टिक फीचर्स के बेस पर, कहने का मतलब उनका जो लक्षण होता है, जो करेक्टरिस्टिक फीचर्स होता है, कहने का मतलब जो उनका लक्षण होता है और उनका हैबिटेट, हैबिटेट बोले तो होता है वास स्थान, क्या होता है, जहाँ पर वो रहते हैं। और करेक्टरिस्टिक फीचर्स के साथ हमने आपको बताया कि जो उनका हैबिटेट होता है। सेकेंड अगर देखा जाए तो जो उनका फूडर होता है एंड वाटर होता है, कहने का मतलब जो उनका खान पान होता है, फूडर मतलब चा-, भोजन होता है, वाटर में जल होता है, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, कहने का मतलब उनके लक्षणों को देख करके उनके वास स्थानों के स्थान पर, वास स्थानों के और खान पान के आधार पर उनको अलग-अलग ग्रुप में डिवाइड करना। जैसे कि जो स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म है उनको एक ग्रुप में रख दो, जो लार्जेस्ट ऑर्गेनिज्म है उनको एक ग्रुप में रख दो, और अगर जैसे कि स्टूडेंट अगर हम छोटे ऑर्गेनिज्म के बीच बड़े जीवों को रख देते हैं तो वो उनको छोटे को किल कर लेंगे। और जैसे कि हम पढ़ते हैं हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं कि उनके लक्षणों को देख करके, ठीक है, उनके खान पान को देख करके हम उनको उस कैटेगरी में नहीं डाल सकते हैं। इसीलिए क्लासिफिकेशन बनाई गई। कहने का मतलब जैसे कि हम सब लोग होते हैं कि उनका अलग रहन सहन होता है, अलग खान पान होता है, ठीक है। तो ऐसे जैसे काऊ है, काऊ जो हो, क्या होती है, शाकाहारी होती है। अब उसको अगर मांस दिया जाए, कहने का मतलब कॉर्निवोर्स के अकॉर्डिंग उसमें उसको फूड प्रोवाइड किया जाए तो वो उसको नहीं लेगी। तो इसीलिए उनके डिफरेंट टाइप्स के जो करेक्टर्स होते हैं, जो उनका रहन सहन होता है, जो उनका खान पान होता है, उसको देख करके एक ग्रुप में डिवाइड करना, एक ग्रुप में रखना, एक वर्ग में रखना ही क्या कहलाता है, क्लासिफिकेशन कहलाता है। क्या कहलाता है, क्लासिफिकेशन कहलाता है। तो स्टूडेंट क्या है कि इस क्लासिफिकेशन को देने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो साइंटिस्ट थे उन्होंने अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था, कहने का मतलब अपना अपना मत दिया था इस क्लासिफिकेशन में, इस वर्गीकरण में। सबसे पहले अगर हम देखें तो यहाँ पर एक वैज्ञानिक आए थे अरिस्टोटल। क्या आए थे? अरिस्टोटल आए थे, जिनको हम father of, father of biology बोलते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि जो जीव विज्ञान के जनक होते हैं, कहने का मतलब जो जीव विज्ञान के पितामह होते हैं, फादर ऑफ बायोलॉजी होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम अरिस्टोटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? अरिस्टोटल। अब देखिए इनको हम हिंदी में अरिस्टोटल नहीं बोलते हैं, इनको हिंदी में हम अरस्तु बोलते हैं। तो इस तरीके से आपको ये पता होना चाहिए कि जो फादर ऑफ बायोलॉजी होते हैं वो कौन है। तो स्टूडेंट ये पहले आए थे क्लासिफिकेशन, इनकी पहली क्लासिफिकेशन थी। तो इन्होंने बताया कि हमारे पूरे वर्ल्ड में, हमारे पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो दो ही किंगडम है। कितने किंगडम है? दो ही किंगडम है। एक प्लांट किंगडम है और दूसरा एनिमल किंगडम है। क्या है? Animal kingdom, animal kingdom. इसको अगर बोले तो ये क्या है? इसको बोलते हैं पादप जगत। क्या बोलते हैं? पादप जगत। और इसको क्या बोलते हैं? एनिमल जगत। तो स्टूडेंट इन्होंने सिर्फ ये बताया कि हमारे पूरे पूरे वर्ल्ड में दो ही जगत होते हैं। जितने सारे पेड़ पौधे होते हैं, जितने सारे वनस्पतियां होती हैं, उनको इस ग्रुप में डाल दो, मीन्स प्लांट किंगडम में डाल दो, और जितने भी जंतु होते हैं वो इनको डाल दो जंतु जगत में। लेकिन ये ऐसा क्या संभव है कि इसमें भाई जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, जितने भी जीवधारी होते हैं, अगर इनको एक ही ग्रुप में डाल दिया जाएगा तो क्या ये संभव है? ये ऐसा नहीं हो पाएगा। और जितने भी पेड़ पौधे होते हैं, इसमें श्रब्स होते हैं, हर्ब्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के प्लांट्स होते हैं, उनको एक ग्रुप में डिवाइड कर देना, एक ग्रुप में रख देना, क्या वो डेवलपमेंट कर पाएंगे? तो ऐसा नहीं हो पाया। तो नेक्स्ट साइंटिस्ट आए कैरोलस लीनियस। कैरोलस जिसको हम लीनियर पढ़ते हैं, जिनको हम फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी बोलते हैं, वर्गीकरण के पितामह जो होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये टैक्सोनॉमी भी जो है इन्होंने दिया था। तो इन्होंने भी बताया कि हमारे पूरे वर्ल्ड में दो ही किंगडम है, प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम, कि हमारे पूरे जगत में दो ही किंगडम होते हैं। लेकिन क्या ये संभव था? लेकिन स्टूडेंट इसमें ये हो रहा था कि इसमें ये पता नहीं पर, पता, पता नहीं कर पा रहे थे कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनका जो ब्लड होता है, कहने का मतलब जो रेड ब्लड कार्पसल्स होती है, कहने का मतलब कुछ लोगों का जो ब्लड होता है वो रेड होता है, कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनका ब्लड रेड नहीं होता है। तो उनके इन सारे बेसर के बेसिस पे, इन सारे करेक्टर्स के बेसिस पे, इन सारे ग्रुप्स के बेसिस पे ये नहीं पता चल पा रहा था कि कौन सा ऑर्गेनिज्म के पास रेड ब्लड कार्पसल्स होती है, किसके पास रेड ब्लड कार्पसल्स नहीं होती है। तो इसलिए इनकी भी जो वर्गीकरण क्लासिफिकेशन थी वो यहीं तक रुकी गई, यहीं तक स्टॉप हो गई। नेक्स्ट साइंटिस्ट आए, उन्होंने बताया, नेक्स्ट साइंटिस्ट आए अर्नेस्ट मायर। क्या है? अर्नेस्ट मायर। देखिए अर्नेस्ट मायर ने बताया हमारे पूरे वर्ल्ड में तीन किंगडम है। कितने किंगडम हैं? तीन kingdom, plant kingdom, animal kingdom, ये दोनों तो थे ही। एक इन्होंने बताया प्रोटिस्टा। क्या बताया? प्रोटिस्टा। अब प्रोटिस्टा मतलब ये बताया क्या अर्नेस्ट मायर ने कि जितने भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, जितने भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, मीन सिंगल सेल, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके पास सिंगल सेल होती है, कहने का मतलब एक कोशिकाएं पाई जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं? प्रोकैरियोटिक बोलते हैं। तो इन्होंने बताया कि जितने भी एक कोश के ऑर्गेनिज्म होते हैं, जितने भी छोटे जीवधारी होते हैं, उनको इस ग्रुप में रख दो, प्रोटिस्टा में रख दो। जैसे कि पैरामीशियम है, एग्लीना है, अमीबा है। लेकिन सेकेंड साइंटिस्ट आ गए, मीन्स जो फोर्थ साइंटिस्ट आ गए, तो स्टूडेंट आपकी बुक में दो ही तक मेंशन, लेकिन हम आगे तक आपको बताएंगे कि फाइव तक कौन पहुंचाए थे, ठीक है। तो जो नेक्स्ट साइंटिस्ट आ गए थे वो आए थे कोपलैंड। कौन आया? कोपलैंड आए। उन्होंने बताया कि हमारे पूरे वर्ल्ड में तीन किंगडम ना हो करके चार किंगडम है। पहला तो प्लांट किंगडम, दूसरा एनिमल किंगडम, उसके बाद तीसरे साइंटिस्ट इन्होंने बताया था प्रोटिस्टा, ठीक है। एक इन्होंने बताया कि जो आपका <clears throat> ये मोनेरा जगत है, क्या है? जो मोनेरा जगत है जिसमें सारी बैक्टीरिया होती हैं, इन्होंने बताया कि जितनी सारी बैक्टीरिया होती हैं एक ग्रुप बना दिया जाए। एक ग्रुप इन्होंने बनाया जिसको मोनेरा जगत बोलते हैं, kingdom monera बोलते हैं। जितनी भी बैक्टीरिया होती हैं, जितने भी जीवाणु होते हैं, उनको किस में रख दो? मोनेरा जगत में रख दो। तो ये स्टूडेंट क्या थे, ये डिफरेंट डिफरेंट आए हैं टाइप के साइंटिस्टों ने अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था क्लासिफिकेशन पे, लेकिन जो पढ़ी जाने वाली है, जो हमारे बुक में मेंशन है, जो कि 11th स्टैंडर्ड में होती है, जो पढ़ी जाती है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, तो स्टूडेंट जो 5 kingdom classification देने वाले, कहने का मतलब ये सारे किंगडम ना पढ़ करके हमको पढ़ना है 5 kingdom classification. तो सुन, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कौन कौन साइंटिस्टों ने अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था क्लासिफिकेशन पे। तो क्या होता है कि अब हम क्या करेंगे, उस जो 5 kingdom classification को दिए थे, जिसको हम सब लोग पढ़ते हैं उनके बेसिस पे, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि 5 kingdom classification देने वाले साइंटिस्ट का नाम बताओ। क्या बताओ? नाम। यहाँ पर जो पांचवा, पांचवें साइंटिस्ट आए <clears throat> जिन्होंने 5 kingdom classification दिया था, कौन दिया था? 5 kingdom classification, कहने का मतलब 5 जगत वर्गीकरण। कितना जगत? 5 जगत वर्गीकरण देने वाले साइंटिस्ट कौन है भाई? वो है आर एच व्हिटेकर। कौन है? वो है आर एच व्हिटेकर, जिन्होंने 1969 में, कब? 1969 में 5 kingdom classification दिया था। तो अभी देखिए अरिस्टोटल ने, ठीक है, यहाँ पर कैरोलस लिनियस ने, अर्नेस्ट मायर ने, कोपलैंड ने अलग-अलग तरीके से अपने ग्रुप को बनाया था कि plant kingdom, animal kingdom, Protista, Monera. तो इन्होंने उसको अरेंजमेंट किया, सही तरीके से बनाया। जैसे कि अगर देखा जाए तो इन्होंने पहले kingdom Monera, kingdom Monera means यहाँ पर जो इनका पहला जगत है वो kingdom monera था। दूसरा अगर देखा जाए तो kingdom Protista, kingdom Protista. उसके बाद जो तीसरा इन्होंने बताया था kingdom fungi, इन्होंने एक टर्म यहाँ पर लाया था जो कि पांचवा इन्होंने फंजाई को इसमें रख दिया था। उसके बाद चौथा जो है किंगडम, यहाँ पर मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई। उसके बाद प्लांटी आता है। क्या आता है? प्लांटी, जिसमें सारे प्लांट्स आते हैं, मीन जितने भी पौधे होते हैं, जितने भी पादप होते हैं, उसको इसमें इनमें रखा गया है। उसके बाद पांचवा है kingdom Animalia, kingdom Animalia जिसमें एनिमल्स को रखा गया है। तो स्टूडेंट क्या होता है कि इन्होंने आर एच व्हिटेकर ने इस तरीके से किंगडम बनाया था और इन्होंने देखिए जैसे कि मोनेरा और प्रोटिस्टा, प्लांटी और एनिमेलिया तक, तो इन्होंने यहाँ पर एक और किंगडम ला करके जोड़ा था, kingdom fungi, R H Whittaker ने, और इसको सही तरीके से अरेंजमेंट किया था और ये बताया था कि किस तरीके से इनको ग्रुप में रखा जाए।
तो स्टूडेंट क्या होता है कि इस तरीके से 5 kingdom classification दिए थे। कहने का मतलब यहाँ पर, यहाँ पर आपका मोनेरा जगत है, ठीक है, प्रोटिस्टा जगत, कवक जगत, पादप जगत और जंतु जगत। तो 5 kingdom classification कौन-कौन से थे, इस तरीके से थे। अब स्टूडेंट इस लेसन में कहने का मतलब इसी 5 kingdom classification को पूरे, अ, कहने का मतलब जो बायोलॉजी सेकेंड है इसको आपको अच्छे से पढ़ना है, इसी के बेसिस पे आपको सारे चैप्टर्स प्रोवाइड किए जाएंगे, पढ़ाए जाएंगे। अब यहाँ पर जो ये पांचों किंगडम होते हैं इसका एक ओवरव्यू हम आपको देंगे, कहने का मतलब बेसिक ऑर्गेनाइजेशन जो होती है उसके बारे में। फिर हम स्टार्ट करेंगे आपका kingdom monera से। तो स्टूडेंट इसके जैसे कि अब यहाँ पर है इस ऑर्गेनिज्म में, यहाँ पर kingdom monera में, प्रोटिस्टा में, फंजाई में टीसी जो है, इनमें कैसे सेल टाइप होती है, सेल मेम्ब्रेन कैसी होती है, ठीक है, इसमें जो है आपका सेल वॉल कैसी होती है, मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स कैसे होता है। एक हम टेबल बना करके उसको अच्छे से समझेंगे कि क्या होता है कि इसमें किस तरीके से जीवों को, क्योंकि एक हम बेसिक लिए रहेंगे तो हमको बातें अच्छे से समझ में आएगी। चलिए स्टूडेंट क्या करते हैं, एक टेबल के माध्यम से इसको हम समझ लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर देखा जाए, इसको हम थोड़ा बड़े में लिखते हैं, जैसे कि इसमें हम मोनेरा, प्रोटिस्टा, fungi, Plantae एक कॉलम और बना लेते हैं हम। इसमें हम रख देते हैं kingdom monera को, किसको, kingdom monera। उसके बाद यहाँ पर kingdom Protista, kingdom Protista, उसके बाद kingdom fungi, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर किंगडम, यहाँ पर प्लांटी, उसके बाद यहाँ पर kingdom Animalia. तो स्टूडेंट ये एक ऐसे टेबल बना करके आपके बुक में मेंशन है, आप वहाँ भी देख सकते हैं, समझ सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि इनका सेल टाइप कैसे होता है। क्या सेल टाइप कहने का मतलब जो कोशिकीय प्रकार होता है वो कैसे होता है, ये हम बात करेंगे। तो सेल टाइप में अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो kingdom monera होता है, जिसमें सभी बैक्टीरिया को रखा गया है, जिसमें सारी बैक्टीरिया होती हैं। अब ये kingdom monera होते हैं, they do not have well defined nucleus, इनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। कहने का मतलब दे हैव प्रोकैरियोटिक्स। ये क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। मीन्स इनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है, लेकिन किसको एक्सेप्ट आर्किया और you bacteria को छोड़ करके ये क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं।
They have do not well defined nucleus, इनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। अब यहाँ पर मोनेरा में तो प्रोकैरियोटिक होता है, लेकिन यहाँ पर जो kingdom Protista होता है ये सारे क्या होते हैं भाई, ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। क्या होते हैं? ये यूकैरियोटिक होते हैं। कहने का मतलब ये सब प्रो, ये मोनेरा ही सिर्फ ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो प्रोकैरियोटिक होगा और ये सब यूकैरियोटिक होंगे। क्या होंगे? यूकैरियोटिक होते हैं। ठीक है, कौन? फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया। अब यहाँ पर दूसरा अगर हम देखें तो यहाँ पर जो सेल मेम्ब्रेन होती है, क्या होती है? जो सेल मेम्ब्रेन होती है, कोशिकीय झिल्ली जो होती है, कहने का मतलब वो कैसे होती है यहाँ पर। अब बताइए यहाँ पर अगर इनके पास they have do not well defined nucleus, जब इनके पास न्यूक्लियस नहीं है, कुछ में छोड़ करके हमने जैसे आर्किया और you bacteria को बताया, उनको एक्सेप्ट, तो इस सेल मेम्ब्रेन क्या होगी? इनके पास सेल मेम्ब्रेन भी नहीं होती है। कहने का मतलब no cell membrane are present, इसमें सेल मेम्ब्रेन भी नहीं होती है। लेकिन अगर प्रोटिस्टा में देखें तो इसमें सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है, फंजाई में भी पाई जाती है, प्लांटी में भी पाई जाती है और एनिमेलिया में भी पाई जाती है। क्लियर? अब यहाँ पर तीसरा जो हम बेसिक ऑर्गेनाइजेशन देखेंगे, तीसरा क्या होता है? सेल वाल की अगर हम बात करें, सेल वाल क्या होता है भाई? कोशिका भित्ति, जिसको हम कोशिका भित्ति होती है। अब अगर देखा जाए यहाँ पर जो मोनेरा जगत होता है, मीन्स जो बैक्टीरिया होती है, यहाँ पर बैक्टीरिया अगर देखा जाए तो किस तरीके से ऑब्टेंड होगी, बैक्टीरिया जो होती है कैसे कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो अगर देखा जाए तो <clears throat> यहाँ जो सेल वाल होती है मोनेरा में, कहने का मतलब जो यहाँ पर, अ, kingdom monera में जो सेल वाल होती है वो किसकी बनी होती है, तो स्टूडेंट जो सेल वाल होती है अगर देखा जाए तो peptidoglycan, sugar plus amino acid जो होता है उससे ये मिलकर के बनी होती है। ठीक है, और यहाँ पर जो प्रोटिस्टा जो होता है, प्रोटिस्टा में और kingdom fungi में, kingdom Plantae में और इसमें, अब इसमें अगर देखा जाए कुछ में होती है, कहने का मतलब कुछ जीवों में प्रोटिस्टा में सेल वाल पाई जाती है, जैसे कि हमने बताया पेप्टिडोग्लाइकॉन, जो यहाँ पर पेप्टिडोग्लाइकॉन होता है, पेप्टिडो पेप्टिडोग्लाइकॉन जिसको हम शुगर प्लस एमिनो एसिड से मिलकर के बना होता है, एमिनो एसिड, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, कुछ में जो बैक्टीरिया होती है कुछ में सेल वॉल होती है, कुछ में पाई जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर पेप्टिडोग्लाइकॉन जो बना होता है ग्लाइकॉन, वो शुगर प्लस अमीनो एसिड से मिलकर के बना होता है। तो कुछ जीवों में सेल वॉल होती है प्रोटिस्टा में। अब यहाँ पर जो kingdom fungi होता है, kingdom fungi में तो सबको पता है कि जो kingdom fungi होती है, मीन जो कवक होते हैं, जो फुंगी होती है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं, इसमें जो इनकी सेलवाल जो बनी होती है वो चिटिन से बनकर बनी होती है, जिसको चिटिन, जिसको हम काइटिन पढ़ते हैं, ठीक है, किससे, चिटिन से, जो काइटिन होती है उसकी बनी होती है। और यहाँ पर प्लांट की अगर हम बात करें तो प्लांट में सबको लगभग पता ही होती है कि जो यहाँ पर इनकी जो सेलवाल होगी वो कैसी होती है, वो सेलुलोज से मिलकर के बनी होती है, सेलू, सेलुलोज से, जिसको अगर हम देखें तो लोस पढ़ते हैं हिंदी में, सेलुलोज, और इंग्लिश में सेलुलोज पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको हम फिर से सॉरी सही से लिख देते हैं, सेलुलोज। अब यहाँ पर हमको पता है कि एनिमल में जो है सेल वॉल नहीं पाई जाती है, नो सेल वॉल आज प्रेजेंट। अब यहाँ पर देखिए, इसको हम बात करेंगे कि जो सेल वॉल नहीं होती है तो क्यों नहीं होती, उसके स्थान पर क्या होता है, जब इसका हम डिटेल्स पढ़ेंगे kingdom Animalia में तब उसको हम बताएंगे, ठीक है। तो एक ओवरव्यू हम दे रहे हैं आपको। तो देखिए इसमें अब नेक्स्ट जो चौथा पॉइंट होता है, इनका मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स कैसा होता है, mode of nutrients. Mode of nutrients की अगर हम बात करें तो इनका जो पोषण का प्रकार होता है कैसा होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो kingdom monera होता है, जैसे कि अभी हमने आपको बताया था कि इसमें जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, जितने भी जीवाणु होते हैं, उनको किस में रखा गया है, kingdom monera में। तो स्टूडेंट ये दो तरीके से अपना पोषण लेते हैं। एक तो ये ऑटोट्रॉफिक लेते हैं, ऑटो, ऑटोट्रॉफिक, यहाँ पर समझ जाइएगा। दूसरा होता है ये हेटेरोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक और दूसरा हेटेरोट्रॉफिक। एक तो ये स्वपोषी खुद से भी अपना भोजन प्राप्त करते हैं और ये दूसरों से भी अपना भोजन नरिशमेंट करते हैं, दूसरों से ऑब्टेन करते हैं, प्राप्त करते हैं। इसीलिए कहा जाता है इनका डुअल मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स होता है, डुअल मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स, दो तरीके से ये अपना भोजन लेते हैं। तो हमने बात की ऑटोट्रॉफिक, दूसरा हेटेरोट्रॉफिक, ठीक है। अब यहाँ पर हेटेरोट्रॉफिक में कौन कौन से ऐसे दो तरीके हैं जिससे ये भोजन लेते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर पैरासिटिक होता है। क्या होता है? पैरासिटिक। और दूसरा होता है सेप्रोफाइटिक। सेप्रोफाइटिक जिसको हम बोलते हैं मृतोपजीवी और परपोषी। तो परपोषी मतलब क्या होता है? ऐसे ऑर्गेनिज्म जो दूसरे ऑर्गेनिज्म के बॉडी पर रह करके, उसके बॉडी पर रह करके अपने भोजन का नरिशमेंट करते हैं, उसको हम बोलते हैं पैरासिटिक परजीवी बोलते हैं। जैसे कि आप काउ बफेलो कैटल होते हैं, उनके ऊपर देखिए छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं, वहाँ पर वो रह करके भोजन को लेते हैं, ठीक है। तो वो पैरासिटिक, कुछ ऐसे भी बैक्टीरिया होते हैं। दूसरा सेप्रोफाइटिक क्या होता है? मृतोपजीवी। कहने का मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना जो नरिशमेंट होता है, जो अपना भोजन होता है, वो कहाँ से प्रोवाइड करेंगे? डेड एंड डिकेइंग। कहने का मतलब जो सड़े गले स्थान होते हैं वहाँ से ही अपना भोजन लेते हैं। क्लियर हो रही बात? अब देखिए यहाँ पर जो kingdom fungi होता है, किंगडम यहाँ पर अभी kingdom Protista बचा है, इसका मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स कैसे होता है? तो स्टूडेंट ये होते हैं ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक होते हैं, ऑटोट्रॉफिक की तरीके से अपना भोजन लेते हैं, मीन्स खुद से भी अपना भोजन बनाते हैं। लेकिन ऑटोट्रॉफिक मीन्स स्वपोषी, स्वपोषी में स्वयं भोजन बनाएंगे तो फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की उपस्थिति में भी अपना भोजन लेते हैं ऑटोट्रॉफिक। लेकिन जैसे ये लाइट डिप्राइड हो जाती है, मीन्स जैसे ये लाइट चली जाती है, मीन्स जैसे प्रकाश जो होता है वो चला जाता है, ये दूसरे ऑर्गेनिज्म को खाना स्टार्ट कर देते हैं। क्या करना शुरू कर देते हैं? तो इसलिए हम इसको इनको भी कह सकते हैं कि ये दो तरीके से अपना भोजन लेते हैं, ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक, ठीक है। लेकिन बेसिक ऑर्गेनाइजेशन अगर देखें तो ऑटोट्रॉफिक के तरीके से ही ये बिहेवियर करते हैं। क्लियर हो रही बात? चलिए यहाँ पर kingdom fungi जो होता है, kingdom fungi का जो मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स होता है वो हेटेरोट्रॉफिक होता है, ठीक है। मीन्स ये परपोषी होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना भोजन किसी दूसरे जीवों से प्राप्त करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? हेटेरोट्रॉफिक। क्लियर? अब यहाँ पर प्लांट, प्लांटी क्या होता है भोजन, ये जो आपका पेड़ पौधे होते हैं, पादप जो होती हैं, कैसे अपना भोजन लेते हैं? तो स्टूडेंट ये लेते हैं अपना ऑटोट्रॉफिक। आप सबको पता भी है कि जो पौधे होते हैं वो स्वपोषी होते हैं। क्या होते हैं? स्वपोषी होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। और हमको यह भी पता होना चाहिए कि जो पेड़ पौधे वो सी टू को ऑब्जर्व करते हैं और ओ टू को सिक्रेट करते हैं।
अब यहाँ पर जो एनिमेलिया होता है कि जो जो जंतु जगत होते हैं, ठीक है, वो कैसे होते हैं, वो हेट्रोट्रॉफिक की तरीके से बिहेवियर करते हैं, अपना हेट्रोट्रॉफिक की तरीके से बिहेवियर करते हैं, मीन्स परपोषी होते हैं। तो स्टूडेंट क्या होता है कि अब जब हम नेक्स्ट की वीडियो में पढ़ेंगे तो स्टूडेंट आपको ये बेसिक ऑर्गेनाइजेशन बताया गया कुछ 5 kingdom classification का। जब हम नेक्स्ट की वीडियो आपको बनाएंगे तो kingdom monera से शुरू करेंगे। थोड़ी सी बात हम बताना चाहेंगे कि जो ये kingdom monera होता है तो ये kingdom monera में जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, आल बैक्टीरिया, तो इनको हम मोनेरा ना कह करके हम बैक्टीरिया बोल सकते हैं, आल बैक्टीरिया। तो जितने भी बैक्टीरिया होते हैं वो kingdom monera में ही आते हैं, ठीक है। और दूसरी कंडीशन होती है they have do not well defined nucleus, इनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। मीन्स ये ज़रूरी नहीं कि ये कोर पे ही ये रहे, इधर उधर नहीं रहे, वो पॉइंट में रहेंगे, ठीक है। तो डीएनए के बीच में जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर जो होता है पैड मैटर्स, जो पदार्थ होता है उसको न्यूक्लियाइड्स बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से न्यूक्लियाइड्स होते हैं। <clears throat> अब अगर देखा जाए <clears throat> कि जो बेसिक ऑर्गेनाइजेशन होती है बैक्टीरिया की वो चार तरीके से होती है। कितने तरीके से? चार तरीके से होती है। हम बता दे रहे हैं आपको, फिर क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे जब पढ़ेंगे तो। तो बेसिक ऑर्गेनाइजेशन देखा जाए तो सामान्यतः अगर ये बैक्टीरिया मुख्यतः चार प्रकार से हमको ज़्यादातर मिलती है। पहला ऐसी बैक्टीरिया होती है कोकस बैक्टीरिया। कौन सी बैक्टीरिया होती है? कोकस बैक्टीरिया। ऐसे गोल गोल होती है, राउंड शेप में होती है। और एक कोकस बैक्टीरिया ऐसी बैक्टीरिया होती है जो कि हर स्थानों पर हमको मिलती है। तो ये हर स्थानों पर पाई जाने वाली बैक्टीरिया होती है कोकस बैक्टीरिया। दूसरा होता है बैसिलस, बैसिलस, ठीक है। बैसिलस अगर हम बोले तो रॉड शेप बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? रॉड शेप में, ऐसे रॉड लाइक होती हैं, ठीक है, रॉड शेप में दूसरा होता है। तीसरा अगर देखा जाए तो स्पायरुलम, स्पायरुलम मतलब ऐसे फ्लैजला जैसे रोमाब बना होता है, आप एगुलिना वगैरह में देखे होते हैं, स्पायरुलम शेप होते हैं, ठीक है। ये आपके पीछे पीछे ऐसे पूंछ टाइप से निकली होती है, ठीक है, जैसे सपोज that ये है, इस तरीके से इनका कुछ आकार होता है, बैसिलस, ओ सॉरी स्पायरुलम शेप, ठीक है। और जो, जो चौथी बैक्टीरिया होती है कॉमा शेप विब्रो, ऐसे कॉमा लगा लगा करके, ठीक है, कॉमा लगा लगा करके जो है हम इन बैक्टीरिया को ड्रा कर सकते हैं। बेसिक अगर देखा जाए जो कर्ड होती है, जो दही वगैरह होती है, वहाँ पर ही ज़्यादातर मिलती हैं। तो स्टूडेंट जब हम फिर पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में तो आपको क्लासिफिकेशन ऑफ मोनेरा के बारे में पढ़ा जाए, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट आपसे रिक्वेस्ट है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंट टाइप्स के एग्जाम्स के लिए, नीट के लिए, एम्स के लिए और जो भी एग्जाम्स होते हैं उसके लिए बहुत ही आपको इंटरनल बताया गया है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अच्छे से देखें, समझें और शेयर करें। और स्टूडेंट अगर आप नए हैं अभी तक हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कृपया सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो लाइव क्लास आपको अटेंड होती रहे।